Good morning students, आज से पहले जितने भी मैंने लेक्चर दिये हैं, उनमें मैंने राजनीती शास्तर के अर्थ, प्रकर्ती और शेफ्रे और परिमाशाओं की बात की हैं, आज हम इसे परंपरागत राजनीती शास्तर की विशेष्टाओं का अध्यर करेंगे, अब हमारे पास पे इतना आ उनमें चर्चा की थी, एक परंपरागत रिष्टी कौन और दूसरा आधूनीत रिष्टी कौन, तो परंपरागत रिष्टी कौन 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 से लक्षण रखता है, या कौन कौन सी विशेष्टाओं रखता है, उसकी हम बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले अपन बात करते हैं कि परंपरावाधी चिंतन की शुरुवात जो है वो कहां से मानी जाती है वो मानी जाती है प्लेटो से प्लेटो पश्मी चगत का एक प्रमुक युनानी विचारक रहा है जो केवल कल्पनाओं की बात करता है केवल आधर्षों की बात करता है यह एक आधर्षवधी विचारत है और प्रंप्रावाधी चिंतन की शुरुवात प्लेटों से मानी जाती है उनका जो आधर्ष राज्जे का विचार है वो केवल कल्पना और तर्ग के उपर आधरित है इस राज्जे में उन्होंने जो चीजे बताई है उसका आधार उन्होंने बताया दाशनिक राजा के शाषन में कानून के शाषन की कोई भी आवशक्ता नहीं बढ़ेगी इसके बाद इन्होंने का कि उस आधर्ष राज्जे की जन्सक्या 5040 होगी इस राज्जे का शेत्रफल इस प्रकार से होगा कि यह भूभाग जो होगा राज्जे का यह भूभाग होगा वो समुद्र के किनारे इस्तित होगा तो इस तरह की जो चीजे दिये हों केवल कल्पना पर आधरित है आप खुद सोचिए इस चीज को कि क्या किसी राज्जे की जन्सक्या इसनी रह सकती है क्या कोई शाषक दाश्रिक राज्जा हो सकता है जो हमें संभव दिखाई नहीं देता दूसरी बात हम यहां इसमें करते हैं कि रोवन विचारकों में सिसरो का नाम आता है इसके अलावा मद्द्य यूग में सेंट ऑगस्टोईन और एक्विनास का नाम आता है जिनोंने परंप्रावादी चिंतन को आगे बढ़ाया है तो प्लेटो से शुरू करके रोवन विचारक सिसरो का नाम आता है मद्द्य यूग में सेंट ऑगस्टोईन और एक्विनास का नाम आता है मद्द्य यूग के विचारकों के बारे में हम यह कहते हैं कि यहां वे दो तलवारों के सिधांत की चर्चा करते हैं दो तल्मारों के सिद्धान का मतलब यह है कि हर मानव को इन दो तल्मारों पर चरना पड़ता है, एक अध्यात्मिक सुख से समंदित होती है, एक भौतिक सुख से समंदित होती है, भौतिक सुख की उपलब्दी करवाने में या भौतिक सुख को प्राप्त करवाने में राज चर्च हम इस बात को मान सकते हैं उनकी ये बात सही है कि मानव जीवन के जब अंकिन समय होता है मानव का तो वो हमेशा किस और बढ़ता है अध्यात्म की और बढ़ता है बहुत इक सुक्ण को भोगता वहाँ पारिवारिक जिम्मेदारियों से मुखत होते में वो इश्वा की प्रंप्रावादी प्रिष्टिकोर्ण की और या प्रंप्रावादी अध्यन की और में जाते हैं। संत आउगस्टोईं ने City of God, City of God रचना लिखी जिसमें उन्होंने प्रत्वी पर इश्वर संचालित राज्य की बात किये। राजा को इश्वर का प्रतिनिधी बताया है और प्रत्वी पर जो राज्य है वो इश्वर गरा संचालित होता है और राज्य क्या होता है या राजा क्या होता है इश्वर का प्रतिनिधी होता है जो शाशन करने का काम करता है और जैसे इश्वर सभी के सुख की कामना करता है सब के दुखों को दूर करता है, सब की इच्छाओं को दूर करता है, वैसे ही राजा प्रत्वी पर इश्वर के प्रतिनीदी के रूप में काम करता है। वैसे ही राजा प्रतिनीदी के रूप में करता है, वैसे ही राजा प्रतिनीदी के रूप में करता है। हीगल के विप्रिक, माक्स यो है, वो पदार्त की बात करता हैं, वो कहता है, पदार्त में जो अंदर घ्चनत होता है, जिसके दो पहलू होते हैं नकारात्माध, सकारात्माध उनमें संगर्श के प्रणाम-सरूरु विकास होता है। तो हम परंपरःवादी चिंतन का आरभ किस से मानिए है? प्लेटो से, प्लेटो के बाद हम रोमन विचारक सिश्रों की चल्चा करते है, मद्ध यूग में हम सन्थ, अबस्तोई और है के प्रंपरःवादी चिंतन की बात करते है, अब हम किसी और बढ़ते हैं, शिच्ष्ता है हैं उनकी हम बाद करें तो पहली पहली प्लेटो की जो विचार्दारा है वो आधर्श्वादी है प्लेटो ने अपने जो विचार दिये धार्शनिक राजा के ऊपर आधर्श राज्य के ऊपर सामयवाद के उपर वे सारे क्या हैं कर्पना और तर्ग पर आधरीत है सामयवाद के उपर उन्होंने जो विचार दी है वो बहुत आस्यास पर थे उन्होंने इस प्रकार से कहा है कि पत्नियों का सामयवाद है पत्नियों का सामयवाद है या परिवार का सामयवाद है घटकर खाना काथ सके, बत्ताब रोप से राजा की कोई भी चीज नहीं हो गीया के पास अपनी कोई Sampatti नहीं होगी फिर दूसरी बात, वह पत्नियों के सामयवाद के बारे में क्या कहता है कि वह आज आ की पत्नियां सभी कि समाइ रूप से पत्नियां होगी तो क्या ऐसा संभव हो सकता है, माना वे एक समाजित प्राणी है, क्या एक की पत्नी दूसरे की पत्नी हो सकती है, क्या एक के बच्चे दूसरे के बच्चे हो सकते हैं, वो इतनी सी बात कहता है, इसमें तल्पना करते वे, कि एक अच्छा विक्ती जो है, एक अच्छा नर, ए राशनी चाशक है, उसको इस सिधानत्वा पालंग करना पड़ेगा, संपत्ति विश्यक सामेवाद का भी पालंग करना पड़ेगा, और परिवार या पत्नी विश्यक सामेवाद का भी पालंग करना पड़ेगा, तो पूरी तरह से उनका जो दर्शन है, तो किस पर आधरीत ह जो किसकी और इंगीत करता है परंपरागत राजनिती शास्त्र की और इंगीत करता है नहतिकता और मुल्यों पर बन दिया गया जैसे अपने जब राजनिती शास्त्र की प्रकर्टी की बात की थी तो अपने कहा था कि राजनिती शास्त्र एक विज्ञान है फिर हमने पढ़ा परंपरा का दृष्टीगोर। और वैसे अगर अगर आपन देखें, चाहे राजनिती शास्त्र कित्र है वे अग्यानिक बज्जा है, कितनी भी विशेश प्रकार की अध्यन पत्तियों का प्रेयोग किया जाए, चाए आजमनातमत प्ति हो, चाए संख्यातमत पढ़ती हो, चाए परिक्षण पढ़ती हो, चाए और कोई पढ़ती हो, अगर नेतिक्ता और मुल्यों को राजनिति शास्त्र में हम शामिल करते हैं, तो इसका मतलब है, कि हमारा द् Dotrhi Goad हमें की सौझ लजाता है, इन पद्धियां, तो राजनिती शास्तर के अध्यन पद्धियां कौन सी है? नमबर 1 गैति शासिक, नमबर 2 आश्रिक और नमबर 3 गानूनी. यह अध्यन पद्धियां हैं जिनकी उपर विद्वानों में मतने थेकर नहीं हैं. चोथा बिल्दू है संकुचित अध्यन, जब हमने राजिति शास्त्र के अध्यन शेत्र को पढ़ा था तो मैंने आब से आपका था कि परंपरावादी राजईति शास्त्री केवल राज्य की बात करते हैं इसकी विशे सामगरी में या इसके शेत्र में सर्दार की बात करते हैं, संप्रभूता की बात करते हैं, घरों की बात करते हैं, तो उनका जो अधियम शेत्र है वो बहुत संकुचित है, और परंपरावादी अपने आपने रुड़ी बात ही है, तो वो अपने आपने क्या हो समकुची दो गई और उनका आधियां क्या बन ग्या समकुची कही रिए इसके बाद में वैक्ति निष्टता परमपराभति दृष्टिकोर से जो विद्वान थे उनके जो सिद्धान्त हैं, उनकी जो विचारदाराएं हैं, वो उनके देख्तितों और उनके द्रश्टी कोड़ों पर आधारिक होती हैं जैसे अपन प्लेटों की बात करें, तो प्लेटों तातकाली ग्रूप से युनान की जो परिस्थितियां थी, उनसे वो क्या था? प्रभावित था, इसलिए उसका दर्शन हमें उसी प्रकार का दिखाई देता है अगर समझोता वादी विचारगों की बात करें, हॉप्स, क्लॉप, रूसो, तो तातकाली ग्रूप से इंग्लेंड में जो ग्रह युद की स्थिति बनी ली थी, उसने हॉप्स को यह सोचने के लिए मजबूर किया, कि प्राकर्तिक अवस्ता ऐसी ही अवस्ता होगी, जिसम से राज्ये नाम की कोई चीज नहीं होती और वेक्तियों का आपस में संगर्ष होता है, तो इंग्लेंड के ग्रहुद के समय इसी प्रकार की परिस्तिया होती थी, तो जो उनका वेक्तित हुए और उनका जो द्रश्टी कोण है, उसी पर उनका चिंतन जो था, वो आधारित मद्य युक के इसाई संत दार्श्रिकों का इश्वरी राज्ये, जिसकी पुपन ने आपर बात करी कि संत ओगस्ट वॉइन किसकी बात करता अपनी रचना की, सिटी ऑफ बॉर्ड नमा का अपनी रचना में प्रत्वी पर इश्वर संचालित राज्ये की बात करता है, आध इसका क्या है विवेक, विवेक ही वेक्ति को किसी कारे को करने से रोग सकता है, अगर हम प्लेटो के दार्शलिक राजा की बात करें, तो हम यह कह सकते है कि जब प्लेटो ने यह कहा कि दार्शलिक राजा के शाशन में कानून के शाशन की कोई आपशक्ता नहीं होगी, तो तो फिर राजा को कौन नियंत्रित करेगा, तो वो नियंत्रित करने होना कि कौन सा है, विवे, विवे की व्यक्ति को किसी कारे को करने से रोक सकता है, तो हमने क्या देखा, किसका अध्यम किया, प्रवप्रावादी, राज्यति शास्त्र की विशेश्ता होगा, अध्यम किया कल के अपने लेक्चर में अब हम क्या पढ़ेंगे आदूनिक राज़ते शास्तर की विशेश्टा है